नमस्कार, currentaffairsbysarvika में आपका स्वागत है। इस सप्ताह के वीडियो में आपको जानने को मिलेगा हरियाणा के नए मुख्यमंत्री, भारत शक्ति अभ्यास, ऑस्कर अवार्ड्स 2024, फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री, प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार विजेता और भी बहुत कुछ। करंट अफेयर्स 10 मार्च से 16 मार्च 2024। राष्ट्रीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 मार्च को मिशन दिव्यास्त्र के तहत रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा multiple independent targetable re entry vehicle MIRV तकनीक के साथ अग्नि 5 बैलिस्टिक मिसाइल के सफल परीक्षण की घोषणा की। देश के परमाणु हथियार कार्यक्रम में यह एक बड़ी तकनीकी सफलता है। मिशन दिव्यास्त्र नामक उड़ान परीक्षण ओडिशा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया था। मिसाइल विशेषज्ञ आर शीना रानी ने एडवांस सिस्टम्स लेबोरेटरी में कार्यक्रम निदेशक के रूप में मिसाइल परियोजना का नेतृत्व किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12 मार्च को मुख्य अतिथि के रूप में मॉरिशस के छप्पनवें राष्ट्रीय दिवस समारोह में भाग लिया। मॉरिशस दिवस 1968 में ब्रिटेन से देश की स्वतंत्रता और उन्नीस सौ बिरानवे में एक गणतंत्र के में इसके परिवर्तन की याद में मनाया जाता है। भारतीय नौसेना की एक टुकड़ी ने भी समारोह में भाग लिया। क्या आप जानते हैं मॉरिशस सरकार ने महात्मा गांधी के नाम पर रेडुइट में मेट्रो स्टेशन का नाम रखा है और स्टेशन पर ऐतिहासिक दांडी मार्च को भी दर्शाया है। भूटान के प्रधानमंत्री महामहिम दाशो शेरिंग तोबगे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के निमंत्रण पर 14 से 18 मार्च 2024 तक भारत की आधिकारिक यात्रा पर हैं। यह यात्रा जनवरी 2024 में पदभार संभालने के बाद प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे की पहली विदेश यात्रा है। कुरुक्षेत्र से भाजपा सांसद नायब सिंह सैनी ने 12 मार्च को हरियाणा के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। उन्होंने मनोहर लाल खट्टर की जगह ली, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। क्या आप जानते हैं भागवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे। ओम प्रकाश चौटाला ने तीन अलग-अलग दलों जनता दल, समाजवादी जनता पार्टी राष्ट्रीय और इंडियन नेशनल लोकदल के सदस्य के रूप में चार बार हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दांडी मार्च की चौरानवेवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए 12 मार्च को अहमदाबाद, गुजरात में पुनर्विकसित कोचरब आश्रम का उद्घाटन किया। कोचरब आश्रम 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटने पर महात्मा गांधी द्वारा स्थापित पहले आश्रम के रूप में महत्वपूर्ण ऐतिहासिक महत्व रखता है। 14 मार्च को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारियों ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया। चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे फरवरी में सेवानिवृत्त हो गए थे और अरुण गोयल ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया था। भारत निर्वाचन आयोग ने घोषणा की कि लोकसभा चुनाव 2024 19 अप्रैल से 1 जून के बीच सात चरणों में होंगे और मतों की गिनती 4 जून को की जाएगी। इसके साथ ही आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा और सिक्किम में विधानसभा चुनाव भी होंगे। किशोर मकवाना को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एक संवैधानिक निकाय है जो अनुसूचित जातियों और एंग्लो इंडियन समुदायों के शोषण के खिलाफ सुरक्षा उपाय प्रदान करने और उनके सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक और सांस्कृतिक हितों की रक्षा और बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया है। पचपनवां केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ स्थापना दिवस 10 मार्च को मनाया गया। सीआईएसएफ एक अर्धसैनिक सुरक्षा बल है। इसे औद्योगिक केंद्रों, राज्य द्वारा वित्त पोषित बुनियादी ढांचा परियोजनाओं और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को सुरक्षा प्रदान करने का काम सौंपा गया है। यह अन्य महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के बिंदुओं जैसे हवाई अड्डों, परमाणु ऊर्जा संयंत्रों, समुद्री बंदरगाहों, तेल रिफाइनरियों, खानों आदि की भी सुरक्षा करता है। भारतीय सेना ने 12 मार्च को भारत शक्ति अभ्यास के दौरान राजस्थान के पोखरन फायरिंग रेंज में अपनी स्वदेशी मारक क्षमता का प्रदर्शन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में इस विशाल अभ्यास में तीनों रक्षा बलों के स्वदेशी उपकरणों का प्रदर्शन किया गया। महाराष्ट्र मंत्रिमंडल ने 13 मार्च को अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर और पुणे जिले के वेल्हा तहसील का नाम बदलकर राजगढ़ करने का निर्णय लिया। वेल्हा मराठा योद्धा छत्रपति शिवाजी के अधीन मराठा साम्राज्य की पहली राजधानी थी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम के जोरहाट में अहोम जनरल लचित बोरफुकन की 125 फुट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया। लचित बोरफुकन अहोम साम्राज्य के एक महान सेना कमांडर थे। उन्हें मुगल सेनाओं के खिलाफ 1671 की सरायघाट की लड़ाई में उनके नेतृत्व के लिए जाना जाता है। कला और संस्कृति। छियानवे अकादमी पुरस्कार ऑस्कर 10 मार्च को लॉस एंजल्स के डॉल्बी थिएटर में आयोजित किए गए हैं। ओपेनहाइमर ने छियानवे अकादमी पुरस्कारों में सात ऑस्कर जीते, जिनमें सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक शामिल हैं। रॉबर्ट डाउनी जूनियर और सिलियन मर्फी ने फ़िल्म में अपनी भूमिकाओं के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता, जबकि फ़िल्म ने सिनेमाटोग्राफी, संपादन और स्कोर के लिए भी पुरस्कार जीते। बार्बी फ़िल्म को आठ श्रेणियों में नामांकित किया गया था, लेकिन केवल एक पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ गीत के लिए मिला। एमा स्टोन को पुअर थिंग्स में उनकी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला। भारत की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 15 मार्च को कान्हा शांति वनम हैदराबाद में वैश्विक आध्यात्मिकता महोत्सव में भाग लिया और एकत्रित जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि इस आयोजन का उद्देश्य विभिन्न धर्मों और संप्रदायों में आस्था रखने वाले लोगों के बीच सद्भाव और आपसी समझ को बढ़ाना है, जो मानवता के कल्याण की दिशा में एक सराहनीय प्रयास है। अंतर्राष्ट्रीय रूस, चीन और ईरान ने ओमान की खाड़ी में संयुक्त नौसेना और विमानन अभ्यास किया। पाँच दिवसीय अभ्यास को समुद्री सुरक्षा बेल्ट 2024 नाम दिया गया था। श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति गोतबया राजपक्षे ने the conspiracy to oust me from presidency नामक एक पुस्तक लॉन्च की है। 2022 में जब श्रीलंका ने अपनी स्वतंत्रता के बाद से सबसे खराब आर्थिक संकट का अनुभव किया तो उन्हें देश छोड़ना पड़ा और इस्तीफा देना पड़ा। फिलिस्तीनी राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने मोहम्मद मुस्तफ़ा को प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। मोहम्मद मुस्तफ़ा ने राष्ट्रपति के वरिष्ठ आर्थिक सलाहकार के रूप में कार्य किया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी। स्पेसएक्स कंपनी ने अपने विशाल नए रॉकेट सिस्टम स्टारशिप पर एक महत्वपूर्ण परीक्षण किया है। परिचालन होने पर स्टारशिप इतिहास में सबसे शक्तिशाली परिचालन रॉकेट प्रणाली बन सकती है।
जापानी वास्तुकार रिकेन यामामोटो को इस वर्ष के प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार का विजेता नामित किया गया है। वह यह सम्मान पाने वाले जापान के नवें व्यक्ति होंगे। यामामोटो का वास्तुशिल्प दर्शन सामुदायिक एकीकरण और सार्वजनिक और निजी स्थानों के सामंजस्यपूर्ण सह अस्तित्व पर आधारित है। क्या आप जानते हैं? अमेरिकी उद्यमी प्रित्जकर और उनकी पत्नी सिंडी द्वारा उन्नीस में स्थापित प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार को अक्सर वास्तुकला के नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के फिलिप जॉनसन इस पुरस्कार के पहले विजेता थे। ज़ाहा हदीद पहली महिला पुरस्कार विजेता थी, जबकि बी वी दोशी यह पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय हैं। भारतीय लेखक अमिताभ घोष को जलवायु संकट और प्रकृति के साथ मानव संबंधों पर उनके लेखन के लिए इरास्मस पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार नीदरलैंड स्थित संगठन प्रेमियम इरास्मियानम फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। 12 मार्च को मध्य भारत में भारत के वायुमंडलीय अनुसंधान परीक्षण ARTCI के पहले चरण का उद्घाटन मध्य प्रदेश में भोपाल से लगभग 50 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में स्थित सीहोर ज़िले में सिलखेड़ा में किया गया था। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय MOES द्वारा वित्त पोषित इस सुविधा में मध्य भारत के मानसून कोर जोन MCZ पर मानसून की से जुड़ी महत्वपूर्ण क्लाउड प्रक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए मौसम संबंधी उपकरण होंगे। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने 15 मार्च को नई दिल्ली में एक वैकल्पिक ऑटो ईंधन इथेनॉल 100 लॉन्च किया। इथेनॉल 100 बिरानवे से चौरानवे प्रतिशत इथेनॉल, चार से पाँच प्रतिशत मोटर स्पिरिट और एक दशमलव पाँच प्रतिशत सह विलायक उच्च संतृप्त अल्कोहल का मिश्रण है। यह ईंधन ग्रीन हाउस गैसों का कम उत्सर्जन करता है। 14 मार्च को दुनिया भर में पाई दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो गणितीय स्थिरांक पाई के सबसे प्रसिद्ध सन्निकटन तीन दशमलव एक चार की याद दिलाता है। इस परंपरा की शुरुआत 1988 में सैन फ्रांसिस्को में एक्सप्लोरेटोरियम संग्रहालय के भौतिक विज्ञानी लैरी शॉ ने की थी।
पाई, जिसे अक्सर ग्रीक अक्षर पाई द्वारा दर्शाया जाता है, सभी गणितीय स्थिरांकों में सबसे प्रसिद्ध है। यह एक वृत्त की परिधि यानी कि सीमा और उसके व्यास के अनुपात का प्रतिनिधित्व करता है। वृत्त का आकार जो भी हो, यह अनुपात हमेशा स्थिर रहता है। बाजार और अर्थव्यवस्था। हर साल 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय उपभोक्ताओं के लिए उचित और जिम्मेदार एआई है। डिजिटल दुनिया में एआई के तेजी से विकास ने उपभोक्ता अधिकारों के बारे में चिंताओं को जन्म दिया है। क्या आप जानते हैं विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस की उत्पत्ति 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ को हुई थी, जब राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी ने अमेरिकी कांग्रेस में एक ऐतिहासिक भाषण दिया था। अपने भाषण में कैनेडी ने चार मौलिक उपभोक्ता अधिकारों को रेखांकित किया था: सुरक्षा का अधिकार, सूचित होने का अधिकार, चुनने का अधिकार और सुनवाई का अधिकार। इन सिद्धांतों ने दुनिया भर में उपभोक्ता संरक्षण आंदोलनों की नींव रखी। खेलकूद। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में फाइनल में विदर्भ को हराकर रिकॉर्ड बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता। फाइनल में शतक लगाने और दो विकेट लेने वाले मुशीर खान को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया और टूर्नामेंट में 502 रन बनाने और 29 विकेट लेने वाले ऑलराउंडर तनुष कोटियन को मैन ऑफ द सीरीज घोषित किया गया। क्या आप जानते हैं रणजी ट्रॉफी की शुरुआत वर्ष 1934-35 में हुई थी। पहला मैच मद्रास और मैसूर के बीच चेन्नई के चेपक स्टेडियम में खेला गया। ट्रॉफी को नवानगर के जाम साहिब कुमार श्री रंजीत सिंह जी की स्मृति में पटियाला के महाराजा भूपिंदर सिंह द्वारा दान किया गया था। रंजीत सिंह जी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाले पहले भारतीय थे। भारतीय जोड़ी सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने 10 मार्च को फाइनल में चीनी ताइपे के ली झेहुई और यांगपो हसुआन पर जीत के साथ फ्रेंच ओपन 2024 बैडमिंटन पुरुष युगल खिताब जीत लिया। भारतीय जोड़ी ने 2022 में फ्रेंच ओपन जीता था और 2019 में उपविजेता रही थी। सर्विसेज टीम ने गोवा को एक शून्य से हराकर संतोष ट्रॉफी फुटबॉल टूर्नामेंट सातवीं बार जीता। Final golden jubilee stadium Itanagar में आयोजित किया गया था। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने परिचितों के साथ शेयर करें और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और देखते रहें current affairs by Sarvika.